फिल्म मेकर राजकुमार हिरानी ने साल 2003 में फिल्म मुन्ना भाई एमबीबीएस से मुन्ना भाई और सर्किट जैसे आइकॉनिक कैरेक्टर्स इंट्रोड्यूस किए थे। तीन साल बाद 2006 में फिल्म का सीक्वल लगे रहो मुन्ना भाई रिलीज हुआ। यह भी सुपर डुपर हिट रहा। फिल्म में मुन्ना और सर्किट ने अपनी गांधीगिरी से सबका दिल जीत लिया। तब से लेकर अब तक फिल्म के थर्ड पार्ट को लेकर चर्चा जारी है। फैंस बीते सत्रह साल से इस फ्रेंचाइजी के तीसरे पार्ट का इंतजार कर रहे हैं। कई बार सुनने में आता है कि यह फिल्म शुरू होने जा रही है, पर अब तक इसे लेकर कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई। एक इंटरव्यू में हिरानी ने मुन्ना भाई तीन पर बात की। डायरेक्टर ने कहा, मुन्ना भाई के साथ हमेशा मेरा स्ट्रगल यही रहा है कि पिछली दो फिल्में इतनी अच्छी बन गई हैं कि मेरे पास पांच आधी लिखी स्क्रिप्ट्स अभी तक पड़ी हुई हैं। मुझे लगता है कि अगर मैं पिछली दोनों फिल्मों के लेवल तक नहीं पहुंच पाऊंगा तो तीसरी नहीं बना पाऊंगा। मेरे पास एक कहानी है जो बनाई जा सकती है, पर कुछ कहानियां आउटडेटेड हो जाती हैं, तो अब यह वक्त ही बताएगा कि यह फिल्म कब बनेगी। हिरानी ने आगे कहा, इसे लेकर मेरी संजू से अक्सर बात होती है। वो भी कहता है कि और एक और पार्ट बनाना चाहिए। अभी यह डंकी खत्म हुई है तो मैं पुरानी कहानियों का पिटारा खोलूंगा। मन तो है कि एक मुन्ना भाई बने, पर अब कब तक बनेगी वो मुझे अभी नहीं पता।